अनदर वीडियो और ये है पार्ट थ्री। इस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एक बिजनेसमैन हैं तो सबसे पहले आपको आपके Marketing Sources को कनेक्ट करना होगा। तो Marketing Sources को आप कैसे कनेक्ट करोगे, आपको जाना है लीड मैनेजमेंट और लीड मैनेजमेंट के नीचे आपको मिलेगा मार्केटिंग सोर्स। अब Marketing Sources क्या क्या होते हैं पहले हम वो समझ लेते हैं। तो हम चलते हैं यहाँ पर और यहाँ पे मैंने जैसे आपसे बोला, अगर आप एक बिजनेसमैन हैं तो आप सबसे पहले अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज की Marketing करोगे। तो let's understand कि हम कौन-कौन से मार्केटिंग सोर्स हैं और हम हमारी एप्लीकेशन में क्या ये सारे मार्केटिंग सोर्स कनेक्ट कर सकते हैं, ये देख लेते हैं। तो जो ये मार्केटिंग सोर्स आपको यहाँ पे दिया हुआ है, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो this source will allow you to add any lead source in the world. ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम देखें तो दो तरीके के सोर्सेज हैं, इधर ऑफलाइन आप Marketing करते हो या फिर ऑनलाइन करते हो, या दोनों भी करते हैं बहुत सारी कंपनियाँ। अगर मैं ऑनलाइन Marketing की बात करूं तो प्रिंट है, पेपर है, होर्डिंग है, digital billboard, any any lead source जो Offline Marketing में फॉल करता है वो आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा अगर मैं ऑनलाइन की बात करूँ तो website, local listing, your B to B market place, ये सारे के सारे आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो। तो लेट से हम बात कर रहे हैं पहले प्रिंट, अगर हम बात कर करते हैं लेट से इसको हम बंद करते हैं और अभी हम बात करते हैं Offline Marketing की। तो Offline Marketing में कोई ऐसी कंपनी है जो पेपर में ऐड देती है, उसका मार्केटिंग सोर्स पेपर है या प्रिंट है, तो हम उसको कैसे कनेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अभी देखिए किसी भी तरीके का आ, मैंने मार्केटिंग सोर्स यहाँ पे प्रिंट मीडिया का तो नहीं है, तो मैं एक कस्टम सोर्स क्रिएट करूँगा। कस्टम पे गए, ये थोड़ा वीडियो लंबा होगा तो इसको ज़रा डिटेल में देखिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है Marketing Automation. सो लेट्स से हम यहाँ पे प्रिंट मीडिया, पेपर मीडिया है, तो मैंने यहाँ पे इसको कर दिया प्रिंट मीडिया। ओके, तो हमने सबसे पहले एक प्रिंट मीडिया का कस्टम इंटीग्रेशन बना लिया है। ठीक है, कस्टम इंटीग्रेशन हमने क्रिएट कर लिया। वापस जाएंगे, वापस से मार्केटिंग सोर्स में जाएंगे और हम जब नीचे आएंगे तो यहाँ पर प्रिंट मीडिया का एक एक्टिवेशन आ गया है। अब यहाँ पे लिखा है configure print media lead source. तो कैसे करोगे, तो आपको क्लिक करना है क्लिक here पे। अब क्लिक here पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये जो सिस्टम है ये आपसे पूछेगा कि आपको किस तरीके से इसको ऑपरेट करना है। ऑपरेट करने का मतलब जो आपका फॉर्म का यूआरएल है वो यहाँ पे दिया हुआ है, मतलब आप इस सोर्स में जो लीड एक्सेप्ट करना चाहते हैं या रिसीव करना चाहते हैं वो किसी पर्टिकुलर फॉर्म से कैप्चर करना चाहते हैं। ठीक है, दूसरा इस सोर्स का नाम, तीसरा ये सोर्स एक्टिवेट करना है या नहीं करना। डेफिनेटली जब हमें लीड रिसीव करना है तो हमें उसको उसको एक्टिवेट रखना पड़ेगा। अब ये आपसे पूछ रहा है कि इस लीड सोर्स का जो भी लीड्स आएंगी वो आपको मोबाइल पे चाहिए क्या। अगर आप यहाँ पे येस कर देंगे तो यहाँ पे आपको आपकी कंपनी के कुछ नंबर जिन पे भी आप लीड रिसीव करना चाहते हैं इमीडिएटली वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं विथ, ये देखना ना कॉमा सेपरेटेड आप यहाँ पे नंबर डाल सकते हैं। ठीक है, तो अभी हमने क्या करा, हमने यहाँ पे देखा कि जो एक Offline Marketing का सोर्स है वो एक प्रिंट मीडिया का सोर्स है, ठीक है, उसको आपने यहाँ पे एक्टिवेट कर दिया है। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले अगर मैं ये फॉर्म ओपन करता हूँ तो ये क्या लिखा है, यूआरएल कॉपीड सक्सेसफुली। अगर मैं इस यूआरएल को ओपन करता हूँ, लेट्स सी हमें क्या मिलता है। तो मैंने एंटर मारा तो यहाँ पे एक एरर आया है, राइट। क्यों आया है? क्योंकि अभी तक हमने इस सो, इस सोर्स के लिए कोई भी फॉर्म को डिज़ाइन नहीं किया है। फॉर्म को डिज़ाइन करने का मतलब ये है कि मैं अगर प्रिंट मीडिया से कोई लीड एक्सेप्ट कर रहा हूँ तो उसमें हमें क्या डेटा चाहिए और वो किस तरीके से दिखेगा। तो मैं यहाँ ऑप्शन में जाऊँगा और यहाँ पे मैं क्लिक कर दूँगा डिज़ाइन फॉर्म पे। अब जैसे मैंने डिज़ाइन फॉर्म पे क्लिक करा, यहाँ पे मेरे को ऑप्शन आ गए कि भाई मेरे को नाम चाहिए उस क्लाइंट का, नंबर चाहिए, मेरे को उनकी ईमेल आईडी चाहिए, ठीक है, मैंने इसको रिक्वायर्ड कर दिया है। हाँ, मैं चाहता हूँ कि उनका कुछ आ, आ, ये डेट फील्ड ले लेता हूँ। डेट फील्ड में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डेट ऑफ बर्थ, ओके, ये मैं फील्ड ले रहा हूँ। इसके अलावा मैं और डाल देता हूँ, एक चेकलिस्ट डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया स्टेटस, या इसको चलो हम कर देते हैं जॉब टाइप, जॉब टाइप। तो जॉब में मैंने यहाँ पर डाल दिया ये प्राइवेट जॉब है, ठीक है, या ये कोई गवर्नमेंट जॉब में है, या यहाँ पे मैंने डाल दिया या ये कोई एक बिजनेस ओनर है, ठीक है, तो बिजनेस डाल दिया मैंने। ये मैंने तीन आ, अभी सोर्सेस को आ, एक दो तीन चार पांच सोर्सेस को डाला और मैंने इसको सेव कर दिया। ओके, तो यहाँ पे क्या रिकॉर्ड एडिट सक्सेसफुली, मैंने ओके करा। अब मैं अगर इसी फॉर्म को रिफ़्रेश करूँगा तो मेरे पास जो फॉर्म ओपन होगा वो कुछ इस तरीके से ओपन होगा। और ये जो फॉर्म है यहाँ पे आपको ऑप्शन आ रहा है उसका नाम, contact number, email ID, date of birth. तो जब हम बात कर रहे हैं प्रिंट मीडिया की, तो प्रिंट में ये फॉर्म कैसे ओपन होगा, ये सबसे बड़ा सवाल है, राइट। तो उसका सोल्यूशन ये है कि अभी आपने आपके मार्केटिंग सोर्स के अंदर आपने आपका प्रिंट मीडिया का इंटीग्रेशन कर दिया है। अगर आपने यहाँ पे क्लिक करा तो आपने यहाँ पे देखा आपका फॉर्म रेडी हो गया है, फॉर्म का डेटा कैप्चर करने के लिए बना दिया है आपने। अब जो डेटा हम कैप्चर करेंगे वो करेंगे क्यूआर कोड से, तो हम यहाँ पे जनरेट क्यूआर कोड पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे मैंने क्यूआर कोड पे क्लिक करा, यहाँ पे मेरा क्यूआर कोड जनरेटेड जनरेट हो गया है। अब मैं जाऊँगा व्यू क्यूआर कोड पे। जब आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे तो ये वाला फॉर्म ओपन हो जाएगा और आपका जो क्लाइंट है वो इसके अंदर डेटा फीड कर सकता है। सो लेट्स से यहाँ पर एक प्रिंट मीडिया वाला आ, कोई आपका क्लाइंट है जो कि पेपर में ऐड देता है, ठीक है। उसको क्या करना है, उसको हमारे सिस्टम में उसका एक प्रिंट मीडिया का एक इंटीग्रेशन क्रिएट होगा।
क्या डेटा वो कैप्चर करना चाहता है, उससे रिलेटेड फॉर्म क्रिएट हो जाएगा और इस फॉर्म को हम कनेक्ट कर रहे हैं इस क्यूआर कोड से और वो इस क्यूआर कोड को अपने पेपर एड में प्रिंट करवा सकता है। अब इससे फ़ायदा क्या होगा, जैसे कोई इंटरेस्टेड पर्सन उसके ऐड को देख के इस क्यूआर कोड पर, इस क्यूआर कोड को स्कैन करेगा तो उसके सामने उसके मोबाइल पर ये फॉर्म ओपन हो जाएगा और वो डेटा फीड कर सकता है। ठीक है, तो मैं आपको रियल टाइम दिखाता हूँ डेटा कैसे आता है। यहाँ पे देखिए मैंने मेरा नाम डाल दिया है, यहाँ पे मैंने मेरी एक ईमेल आईडी डाल दी है और मैंने मेरी डेट ऑफ बर्थ डाल दी है और मैंने यहाँ पे बिजनेस डाल दिया है और मैंने सेव कर दिया है। अब ये क्या लिखा है, लीड क्रिएटेड सक्सेसफुली। अब हम यहाँ पे वापस आते हैं और हमारे हमने मार्केटिंग सोर्स अभी एक ही कनेक्ट करा था, देखते हैं उससे लीड आई है कि नहीं आई है। तो लीड मैनेजमेंट में जाने के बाद आपको करना है मैनेज पे क्लिक और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये प्रिंट मीडिया के सोर्स से संदीप राजपूत की लीड आई है, जो कि जो कि इधर क्यूआर कोड स्कैन करके आ सकती है या फिर एक फॉर्म को फिल करके आ सकती है। अगर कोई डायरेक्ट फिल डायरेक्ट स्कैन करे, डायरेक्ट फिल करेगा तो भी आ जाएगी और क्यूआर कोड स्कैन करेगा तो भी आ जाएगी। ये जो भी डेटा आप यहाँ पे देख रहे हैं ये आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो हमने इस वीडियो में क्या देखा कि जो प्रिंट मीडिया की जो आपकी Offline Marketing में जो प्रिंट मीडिया या या पेपर मीडिया जो होती है उसके थ्रू आप लीड कैसे कैप्चर कर सकते हैं। अब बात करते हैं होर्डिंग की। होर्डिंग में भी आप सेम टू सेम रिप्लिकेट कर सकते हैं, जिसमें कि आपका क्यूआर कोड रहेगा, लेकिन इसके अंदर एक प्रॉब्लम है क्योंकि आपको पता नहीं है कि जो होर्डिंग है वो कितनी दूरी पे लगा हुआ है, तो डिस्टेंस एक इशू बन सकता है स्कैन करने में। तो इस जगह पे आप हमारा एक मिस्ड कॉल नंबर है वो आप कनेक्ट कर सकते हो, अपनी होर्डिंग पे प्रिंट करवा सकते हो। तो अगर आप अगर हमारी वेबसाइट पे आते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक मिस्ड कॉल और एक आईवीआर का एक कॉमन नंबर मिल जाएगा। ये जो नंबर दिया हुआ है ये हमारा एक मिस्ड कॉल और आईवीआर का कॉमन नंबर है। अगर कोई इस नंबर पे मिस्ड कॉल देता है, ठीक है, इस नंबर पे कोई मिस्ड कॉल देता है तो वो सारा का सारा डेटा इधर पे स्टोर हो जाता है, ठीक है, इधर पे स्टोर हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपकी Offline Marketing है तो आप अगर पेपर ऐड देते तो क्यूआर कोड यूज़ कर सकते हैं लीड कैप्चर करने के लिए। और अगर आप होर्डिंग वगैरह आपके पास है या कोई डिजिटल बिलबोर्ड है या पेपर है तो यहाँ पे आप सारे के सारे इस तरीके के लीड मैग्नेट यूज़ कर सकते हैं। आप डिजिटल बिलबोर्ड में मोबाइल नंबर या मिस्ड कॉल नंबर दे सकते हैं, क्यूआर कोड दे सकते हैं। अगर आप कोई नेटवर्किंग कर रहे हैं वहाँ पे दे सकते हैं। कोल्ड कॉल्स करते हैं वहाँ पे आप दे सकते हो। टीवी एफएम में आप मिस्ड कॉल नंबर दे सकते हो। टेली मार्केटर जो हैं उनसे आप बात करके बता सकते हो कि आप आ, वो डायरेक्ट डेटा कैप्चर कर सकते हैं जो भी आपके Offline Marketing के लोग काम करते हैं, लाइक बैक एंड में टेली कॉलिंग करते हैं। तो जितने भी आपके ऑफलाइन के Marketing Sources हैं वो आप कनेक्ट कर सकते हो, चाहे वो पेपर के हों, चाहे वो होर्डिंग्स वगैरह हो, आपका डिजिटल बिल बोर्ड है। अगर आप डायरेक्ट कोई आप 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 नेटवर्किंग करते हो तो डायरेक्ट डेटा इसके अंदर ऐड कर सकते हो। डायरेक्ट डेटा ऐड करने का ऑप्शन मैंने आई थिंक आपको बताया था। यहाँ पे जाके आपको प्लस पे क्लिक करना है और आप डायरेक्ट डेटा ऐड कर सकते हो।
नेटवर्किंग अगर आप करते हो या अगर आप कोई कॉल्ड कॉल कर रहे हो, लाइक आप फील्ड में हो, आप रैंडम किसी से मिलते हो, जैसे आप <clears throat> अगर मिल रहे हो किसी से और आपको उनका डेटा रियल टाइम पे ऐड करना है तो आप यहाँ पे चले जाइए, यहाँ पे प्लस पे क्लिक कर दीजिए तो ये फॉर्म ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे डेटा डाल सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से टीवी, एफएम, रेडियो है, तो यहाँ पे आप अपना इधर क्यूआर कोड डिस्प्ले करा सकते हैं अगर टीवी है, और एफएम रेडियो पे आप अपना आप एक मिस्ड कॉल नंबर अनाउंस करा सकते हैं कि अगर आप इंटरेस्टेड हैं हमारे ऐड और सर्विसेज के लिए तो मिस्ड कॉल नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। देन यहाँ पे ऑप्शन है टेली मार्केटिंग, जो आपके टेली कॉलर है, तो tele caller like your sales team, तो वो मैंने आपको बताया, उनका आप यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करिए, वो लॉगिन करेंगे सेपरेट अकाउंट में और वहाँ से लीड ऐड करेंगे, वो मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से ऐड होता है सेपरेटली, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने सिर्फ Offline Marketing को समझा है कि जो आपके Marketing Automation में आप Offline Marketing को कैसे कनेक्ट कर सकते हो और वो सारी लीड कैसे कैप्चर कर सकते हो। अभी हमने सिर्फ Marketing Automation को कनेक्ट करना सीखा और ये सिर्फ Offline Marketing है। नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे ऑनलाइन Marketing, ठीक है। Thank you.